ओम्श्री महादळा धिपतः नमाहा ओम्श्री उमा महेश्वरा म्याहा नमाहा वालमी के गुरु देव के पलपंगज सिरनाए सुमिरे मात्सरस्वती हम परोसाए मात्पिता की बंदला करते बारंबा गुरु जन राजाप जाजन नमन करोस्वीता हम कथा सुनाते राम सकन गुल धाम की ये रामा यड़ है तुने कथा श्री राम की जंबू द्वी पे भरत खंडे आर्यावर पे भरत वशेक नगरी है बेख्यात अयोध्या नाम की यही जनम भूमी है परम पूझे श्री राम की हम कथा सुनाते राम सकन गुल धाम की ये रामा यड़ है तुने कथा श्री राम की ये रामा यड़ है तुने कथा श्री राम की रभुकुल के राजा नर्मार्मा चक्रवर्ती दश्रत पुन्यार्मा संतती हे तो यक्य करवाया धर्म यक्य का शुबल पाया रिप घर्चन में चार कुमारा रगुप रीप जगत आधारा चारो घ्रातों के शुबनामा घरत शत्रु घन लक्षमर रामा गुरु वरिष्ट के गुरु कुल जाके अल्प काल वेत्या सब पाके पूरण हुई शेक्षा रगुप रपूरण काम की हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की ये रामायन है उन्न कथा स्री नाम की ये रामायन है उन्न कथा स्री नाम की निदू स्वर को मल भावना रोचक प्रस्तू तिढंग एक एक करवर नन करें लभु कुश राम प्रसंग विश्वामित्र महामुनिराई तिन के संग चले दो भावी कैसे राम ताड का मारी कैसे नात अहिल्ल्या तारी मूनिवर विश्वामित्र तब संग ले नक्ष मन राम कि आस्वयंबर देखने पहुचे मित्र दाधाम जनकपुर उत्सब है वारी अपने वर का चयन करेगी सीता सुकुमारी जनकपुर उत्सब है वारी जनक राज का कखिन प्रण सुनो सुनो सब कोई जो तोडे शिव धनुष को सोसीता पती होई कोतोरी शिव धनुष कठोर सबकी विष्टी राम की ओर राम दिने गुण के अवतार उर्वर की आग्या सिधार सहज भाव से शिव धनुटोडा जनक सुतार संगनाता जोडा रभुवर जैसा और न कोई सीता की समता रही होई दू करे पराजित कांती कोटी रती काम की हम कता सुनाती राम सकल गुण धाम की ये रामायन है पुण्ज कता श्री राम की सब पर शाब्द मोहि नीडारी मंत्र मुक्त भय सब नरनारी यूं दिन रेन जात हैं वीते लब कुषने सब के मन जीते सबिस्तार सब कथा सुनाई राजा राम भएर गुराई राम राज आयो सुख दाई सुख सम्रीत शीरी घर घर आई कौल चक्र ले घटलो क्रम में ऐसा चक्र चलाया राम सिया के जीवन में फिर घोर अधे राच आया अवध में ऐसा ऐसा एक दिन आया जदीजिया जब तोड कर सब नेहना ते मोहके पाशाण रिड़यों मेना अंगाले जगे वित्रोह के मम्तावई माओं के आचल भी सिमट कर रह गए गुरुदेव ज्यान और नीति के सागर भी घट कर रह गए ना रघुकुल रघुकुल नायक कोई नसियका हुआ साहायक मानवतागो खो बैठे जब सब्ह नगर के वासी तम सीता को हुआ तहायक वनका एक संध्या से उनरिश परहो नार का बाल में के शुगनमा सीता को अश्य दिया ले आए जधाम रघुकुल मी कुल दीप जलाए राम के दो सुत सी अही जाए श्रोतागन जो एक राजा की पुत्री है एक राजा की पुत्र वधू है और एक चक्रवती राजा की पत्नी है वही महरानी सीता वनवास के दुखों में अपने दिन कैसे काटती है अपने कुल के गवरव और स्वाभिमान की रक्षा करते हुए किसी से सहायता मांगे बिना कैसे अपना काम वो स्वयम करती है स्वयम वन से लकडी काडती है, स्वयम अपना धान पूटती है, स्वयम अपनी चक्की पीस्ती है और अपनी संतान को स्वावलंबी बनने की शिक्षा कैसे देती है अब उसकी एक करुन जहांकी देखिए जनक दुलारी कुल वधुरश रथजी की राजरानिहों के दिन वन में बिनाती है रहे ते ते घेरी ची से रास दासी आठोया मतासी बने अपनी उदासी को छुपाती है धर्म प्रविन सती परव पूली न सब विधी दोश ही नाजी ना रुख में सिखाती है जग मता हरी प्रिया लक्षमी स्वरू पसिया उटती है धान भूज स्वयम बनाती है कठिन कुल हाडी लेके लगडिया काटती है अरव लिखे को पर काट नहीं पाती है फूल भी उठाना भारी जिस सुकुमारी को था दुख भर जीवन का बोज वो उठाती है अरधाग नीर घुबीर के वो धर धीर भरती है नीर नीर नैन में लालाती है जिसकी प्रजा के अप वादों के गुचकर में वो पीसती है चाकिसो भीमान को बचाती है पालती है बच्चों को वो कर्मयोगिनी की भाती सौभीमानी ज्वावरंपी सबल बनाती है ऐसी सीता माता की परिशा लेते दुख देते निठुर नियती को दया भी नहीं आती है ओ उस दुखिया के राज दुलारे हम ही सुत श्रीराम के हारे सीता मा की आँख के तारे लब कुष है पितु नाम हमारे हे बिन भाग्य हमारे जागे राम तथा करी राम के आगे राम तथा करी राम के आगे राम तारे लब करी ca औरे मत जुखिया आती है हमारे